हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सबका मेरे चैनल पे बहुत ही मज़ेदार चटपटे से रेसिपी के साथ। तो आप लोग देख कर ही पहचान गए होंगे कि हमने आज क्या बनाया है। जी हाँ, आपने सही पहचाना, आज हम बनाएंगे ब्रेड पकौड़े, बहुत ही मज़ेदार एकदम स्ट्रीट स्टाइल में। चलिए हम इसे बनाना शुरू करेंगे, आप लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहले हमें कढ़ाई में तेल गर्म करके उसमें डालना है जीरा और राई, इसी के साथ बारीक कटे हुए लहसुन और हरी मिर्च। इनको हम भुनेंगे क्योंकि हम यहाँ पे पहले ब्रेड पकौड़ा बनाने के लिए बना रहे हैं आलू वाला चटपटा सा मसाला। तो पहले हम मसाला प्रिपेयर करेंगे, जिसके लिए हमें ये तड़का लगाना है और इसी में हमें बारीक कटे हुए प्याज भी डाल लेनी है। इनको भी हमें भून करके थोड़ा सा सॉफ्ट करना है। लगभग दो से तीन मिनट तक भुनेंगे तो ये हल्के सॉफ्ट हो जाएंगे। इसी के साथ अब हम इसमें मसाले डालेंगे कुछ, जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। इनको भी हम थोड़ा सा चलाएंगे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे गरम मसाला पाउडर भी मिलाया है। तो चला करके सब चीज़ें मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो रहेगा। अब हमने जो आलू को बॉईल करके मैश किया है आलू मसाला बनाने के लिए, उसको भी मिला लेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। डेढ़ से दो मिनट तक हम इसे मिलाते हुए भुनेंगे तो ये अच्छे से तैयार हो जाएगा पकौड़े बनाने के लिए। लेकिन हम इसको थोड़ा और चटपटा बनाएंगे, जिसके लिए हम इसमें चाहे तो आमचूर पाउडर मिला लें या फिर चाट मसाला मिला लें। तो मैंने यहाँ पे चाट मसाला मिलाया है। चाट मसाला से हमारे आलू मसाला जो बनेंगे बहुत ही चटपटे बनेंगे। तो लीजिए, अब हमारा ये ब्रेड पकौड़ा बनाने के लिए आलू का मसाला रेडी है। लास्ट में हम गैस को ऑफ़ करेंगे और धनिया पत्ती डाल करके इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे साइड में रखेंगे ठंडे होने के लिए, ताकि हम इसके ब्रेड के पकौड़े की फीलिंग कर सकें। तब तक हम यहाँ पे बेसन का घोल तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में डेढ़ कप के लगभग बेसन को लिया और ये मैंने चावल का बढ़िया सा बैटर बना लिया था। एक मुट्ठी चावल को मैंने भिगा के पीस लिया था। इससे हमारे ब्रेड पकौड़े बहुत ही कुरकुरे बनेंगे। इनको हम मिला करके मिक्स करेंगे। इसके साथ ही थोड़ा-थोड़ा पानी भी डालते जाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। हम इसमें दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे। इसको फिर से फेंटेंगे और ये देखिए इसकी थिकनेस इस तरीके से हो गई है। बढ़िया से हमारे ये बेसन और चावल के आटे मिक्स हो गए हैं। तो अब हम इसमें हल्दी और थोड़ा सा नमक मिला लेंगे। फिर से हम इनको अच्छे से मिलाएंगे, फेंटेंगे। और अभी ये काफ़ी गाढ़ा है तो फिर से हम यहाँ पे दो से तीन बड़े चम्मच पानी को मिलाएंगे, जिससे इसकी थिकनेस थोड़ी कम होगी और हमारा बढ़िया सा बैटर बनेगा ब्रेड पकौड़े के लिए। बस इसी कंसिस्टेंसी में हमें रखना है बेसन के घोल को, जैसे कि हम चम्मच डालें और उस पर एक तरह का ऐसे लेयर बन जाए।
अब लास्ट में मैंने यहाँ पे दो से तीन पिंच के लगभग बेकिंग सोडा डाला है। इसको भी चला करके मैंने मिक्स कर लिया। इससे एकदम फूले फूले स्ट्रीट स्टाइल में हमारे ब्रेड पकौड़े बनेंगे। तो बेसन का घोल रेडी है। अब हम ब्रेड स्लाइस को लेंगे और उस पर जो हमने मसाले रखे थे आलू के बना करके उसको स्प्रेड करेंगे। इस तरीके से फैला लेंगे बराबर से। तो फ्रेंड्स, अगर हमारी ये ब्रेड पकौड़े की रेसिपी आपको पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और चैनल पे हमारे नए होंगे, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप भी अगर इसी तरीके से ब्रेड पकौड़े बनाएँगे तो एकदम स्ट्रीट स्टाइल बनेंगे, बहुत ही परफेक्ट एकदम कुरकुरे फूले फूले बनेंगे। तो मैंने तीन ब्रेड पे ऊपर से ये लगा लिया आलू के मसाले और ये जो दूसरा ब्रेड है इस पर मैं हरी वाली चटनी लगा रही हूँ, एक तरह से इसको स्प्रेड कर दे रही हूँ। इससे हमारे ब्रेड पकौड़े दोगुना चटपटे हो जाएँगे। इसको हम दूसरी तरफ लगा लेंगे ब्रेड पकौड़े पे। ये देखिए, आप चाहें तो बिना चटनी के भी प्लेन ब्रेड लगाएँ, आलू की स्टफिंग बीच में रख करके। और अब हम इन पकौड़ों को तलेंगे। तो सबसे पहले ब्रेड पकौड़े बनाने के लिए हम इसको दो पीस में कट कर ले रहे हैं। वैसे तो हम इसे पूरा पूरा ही तल सकते हैं, लेकिन छोटा थोड़ा पीस करके तलने में आसानी रहेगी। तो मैंने इन्हें बीच से इस तरीके से कट कर लिया है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इसकी स्टफिंग हुई है आलू मसाले की। कढ़ाई में तेल गर्म है तो अब हम बेसन के घोल में डीप करेंगे ब्रेड को और कढ़ाई में डालेंगे। ध्यान रहे हमें एकदम तेल को गर्म रखना है जब हम ब्रेड पकौड़े डालें तो। और अब ये लीजिए हमारा पहला पकौड़ा तल के तैयार है। ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम कढ़ाई से निकालेंगे। इसी प्रकार से हम बाकी के बचे हुए ब्रेड पकौड़ों को भी तल लेंगे। ये एकदम फूले फूले ऊपर से कुरकुरे बनेंगे, बहुत ही अच्छे लगेंगे ये खाने में, क्योंकि इसमें हमने आलू की जो मसाले की स्टफिंग की है बहुत ही चटपटी रहेगी। तो लीजिए इस प्रकार से मैंने सारे ब्रेड पकौड़ों को तल लिया है और अब हम इसको खाने के लिए सर्व कर लेंगे। गर्मा गर्म ब्रेड के पकौड़े तैयार हैं। इसे हम हरी वाली तीखी चटनी या फिर लाल चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे बने हैं। मैं इसे बीच से काट के दिखाती हूँ। ये देखिए एकदम स्ट्रीट स्टाइल बने हैं ना, बहुत ही परफेक्ट लग रहे हैं ये। अब मैं इसको टेस्ट करूँगी कि ये कैसे बने हैं। आप भी इसी तरीके से बना करके खाइएगा, आपको भी ज़रूर पसंद आएगा। तो मैंने इसको टेस्ट किया, बहुत ही परफेक्ट चटपटे बने हैं। तो मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे ही मज़ेदार चटपटी सी रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहिए, वीडियो को देखिए, लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब।